शनिदेव हो चुके हैं महापापी मिथुन राशि। मित्रों नमस्कार, मैं मयंक त्रिपाठी Nav Gyan Jyotish चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो में जानकारी देंगे कि शनिदेव जो कि नैसर्गिक रूप से ज्योतिष में पापी ग्रह कहे जाते हैं, ये महापापी ग्रह कैसे बन गए हैं। उससे पहले ये जान लीजिए, यह फलादेश आप अपने mithun lagna के अनुसार भी देख सकते हो, mithun rashi के अनुसार भी देख सकते हो। अगर आपको नहीं पता है आपकी लग्न या राशि क्या है, तो ऐसे में आप अपने नाम राशि के अनुसार भी इस फलादेश को समझ सकते हो। यह भी ध्यान रखिएगा, जो उपाय वीडियो में बताए जाते हैं कृपा करके करने का प्रयास करिए। उपाय में बड़ी दम होती है, बड़ी राहत दिलाते हैं उपाय। अब शनि देवता वक्री अवस्था में हो चुके हैं और ये महापापी ग्रह राहु के नक्षत्र शतभिषा में गोचर करने लगे हैं और यहाँ पर इनका गोचर 15 नवंबर तक रहने वाला है। 15 नवंबर तक यहाँ गोचर रहे, इनका रहेगा और ऑलरेडी शनिदेव आपके भाग्य स्थान में बैठ करके महाबलवान होने जा रहे हैं, क्योंकि कोई भी ग्रह जब वक्री अवस्था में होता है तो उसका बल कई गुना ज्यादा बढ़ जाता है। 25 डिग्री के होकर के वक्री हो रहे हैं और ये लगभग 18 डिग्री तक पीछे जाते हुए प्रतीत होंगे। बात करें फलादेश की, तो भाग्य भाव में इनका वक्री होना आपके लिए कोई बुरा फल देने वाला नहीं रहेगा। पहली चीज तो ये आपके लिए खुशखबरी है। भाग्येश का भाग्य भाव में वक्री होना भाग्य को बढ़ाने का काम करेगा। इस समय भाग्य आपका बढ़ जाएगा, दैवी कृपा आपके ऊपर कई गुना ज्यादा बन जाएगी, जिसके फल स्वरूप जब भाग्य हमारा साथ देता है मित्रों, तो मान के चलो हम किसी भी काम में हाथ डालते हैं वो काम निश्चित तौर पे सफल हो जाते हैं। राहु आपके दसम भाव में बैठा है, तो जो लोग नौकरी या काम कारोबार कोई भी कर रहे हैं तो काम बढ़िया चलेगा, क्योंकि केंद्र में कोई भी पापी ग्रह अशुभ फल नहीं देता है। रखिएगा, छोटे मित्र भाई बंधुओं से इस समय मतभेद की संभावनाएं बढ़ते हुए दिखाई पड़ेंगी। कोशिश करिएगा, बहुत जरूरी ना हो तो अनाप शनाप की दूरी की यात्रा करने से आपको बचना चाहिए, क्योंकि अगर बहुत ज्यादा यात्रा करेंगे तो यात्राओं से विशेष लाभ आपको नहीं मिल पाएगा। शनि के प्रभाव से एक शुभ फल ये भी आपको मिलेगा कि वक्री शनि शत्रुओं को बैठ करके यहाँ पे कुचल रहे हैं। कोर्ट कचहरी वाद विवाद में मामला अगर फंसा है तो निश्चित तौर पे आपको राहत मिलेगी, शत्रुओं पर आप हावी रहोगे, जिसके फलस्वरूप लड़ाई झगड़े यदि आपके चल रहे हैं तो इन सब सभी मामलों में आप विजयी होते हुए दिखाई पड़ोगे। आपके कुंडली में शनि का वक्री होना किसी वरदान से कम नहीं है। निश्चित तौर पे दैवी कृपा के प्रभाव से जबरदस्त लाभ आपको मिलने वाला है। इस समय वैवाहिक जीवन आप भी आपका बढ़िया रहेगा, क्योंकि शनि एक तरफ छठे भाव को कमजोर करके आपके स्वास्थ्य पर किसी भी प्रकार का कोई बुरा प्रभाव नहीं डालेंगे। ये चीज ध्यान रखिएगा, क्योंकि जब छठा भाव आपका कमजोर होगा, भाग्य मजबूत होगा, तो जाहिर सी बात है स्वास्थ्य भी आपका अच्छा रहेगा, वैवाहिक जीवन भी आपका बढ़िया शानदार तरीके से चलता हुआ दिखाई पड़ेगा। छठे भाव का कमजोर होना यानी कि सप्तम भाव का बढ़ना, ये आपके लिए शुभ संकेत है। ओवरऑल अगर देखें तो दैवी कृपा आपके ऊपर बन चुकी है। इसका लाभ आपको लंबे समय तक का, खास करके 15 नवंबर तक का विशेष रूप से बनता हुआ दिखाई पड़ेगा। कमेंट बॉक्स में अपने इष्ट देवता का नाम लिख करके वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मयंक त्रिपाठी को अनुमति दीजिए। नमस्कार।